नमस्कार साथियों, रोजगार लाइव पर आपका फिर से स्वागत है। आप सभी को नमस्कार, दुआ सलाम, बहुत सारा प्यार, सत श्री अकाल, जय सिया राम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप तमाम साथियों का स्वागत है इस छोटे से वीडियो सेशन में। इस वीडियो में बात करेंगे कि नाबार्ड के अंदर जो ऑफिस अटेंडेंट की वैकेंसी निकली है ट्वेंटी फर्स्ट को, जिसका एग्जाम होने वाला है, उसके सेफ स्कोर को लेकर। इससे पहले भी मैंने आपको इस रिक्रूटमेंट के बारे में दो तीन वीडियो सेशन में डिटेल में जानकारी दी है और जल्द ही जो है इसकी लाइव प्रैक्टिस क्लासेस भी आपकी शुरू होने वाली है। तो जितने भी नए साथी हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे आने वाली अपडेट आप तक पहुंचती रहे। प्यारे साथियों, हम बात करेंगे इस वैकेंसी के सेफ स्कोर को लेकर, जो आपका सिलेक्शन दिला दे कि कहां तक आपको टारगेट लेकर चलना है, परीक्षा में कौन सी बातों का ध्यान रखना है, कौन सी गलतियां नहीं करनी है, कितने सवाल आपको करने हैं, इस बात को लेकर इस वीडियो सेशन में हम जुड़े हैं। एक बार सभी साथी सेशन को लाइक कर दें और जो भी आपका व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक ग्रुप है वहां तक जरूर पहुंचा दें। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेशन को शुरू करते हैं। प्यारे साथियों, ये दो हज़ार उन्नीस की वैकेंसी की कट ऑफ आप लोगों के सामने है, जो आउट ऑफ एक सौ तीस मार्क्स है, यानी एक सौ तीस में से आपको मार्क्स इसके अंदर जो है दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पर मैं बात करूँ ना इसमें, तो सबसे कम कट ऑफ जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है बयालीस मार्क्स, और सर्वाधिक जो कट ऑफ है वो हमें देखने को मिलती है सत्तानवे पॉइंट पाँच ज़ीरो, यानी बयालीस से लेकर सत्तानवे के बीच आपको कट ऑफ देखने को मिली है एक सौ तीस में से। ठीक है, एवरेज अगर मैं देखूं इसमें तो एवरेज जो आपकी कट ऑफ बन के आ रही है वो लगभग जो है पचासी मार्क्स के आसपास बन के आ रही है। ये पिछली वाली वैकेंसी की बात है, पिछली बार वैकेंसी कम थी, इस बार वैकेंसी ज़्यादा है। पिछली बार I think seventy seventy five के आसपास थी, इस बार एक सौ आठ के आसपास है। आगे बढ़ जाए तो और अलग बात है। ठीक है, तो पिछली बार जो ओवरऑल कट ऑफ है, एवरेज जो निकलता है वो लगभग पिचासी मार्क्स का निकलता है। ठीक है, किसी स्टेट में ज़्यादा है कट ऑफ, किसी स्टेट में कम है, किसी स्टेट में कैटेगरी पे डिपेंड कर रहा है। ऐसे में हम कट ऑफ जो है पहले से नहीं बात कर सकते कि general, S C, S T, O B C की कितनी रहेगी, राजस्थान की कितनी रहेगी, महाराष्ट्र की कितनी रहेगी, पंजाब की कितनी रहेगी, मध्य प्रदेश की कितनी रहेगी, ऐसे हम बात नहीं कर सकते हैं। पेपर होने के बाद, हम परीक्षा होने के बाद हम थोड़ा और डिस्कस कर सकते हैं। अभी के लिए हम सेफ स्कोर को लेकर बात कर सकते हैं, कौन सी बातों से बचना है इसको लेकर हम बात कर सकते हैं। देखिए प्यारे साथियों, आपकी परीक्षा में रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस, इनके थर्टी थर्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और थर्टी थर्टी मार्क्स ही रखे गए हैं। यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूँगा कि दो तीन चीजें हैं जो आपको जरूर समझना चाहिए। जैसे आप लोगों से टोटल एक सौ बीस सवाल पूछे जाएंगे, लेकिन समय आपको नब्बे मिनट का ही दिया जा रहा है।
एक सौ बीस में से साठ सवाल रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी के पूछे जाएंगे। ऐसे में आप कहोगे कि सर एक सौ बीस सवालों के लिए नब्बे मिनट कम है या ज्यादा है, तो मैं कहूंगा बहुत कम है। और दसवीं स्तर की परीक्षा के लिए तो और ज्यादा जो है ज्यादा बहुत ज्यादा कम समय है, क्योंकि दसवीं स्तर की जो मैट्रिक लेवल की परीक्षाएं होती है उनके अंदर हम एक्सपेक्ट ये करते हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम होंगे और समय ज्यादा मिलेगा, लेकिन ऐसा यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर नब्बे मिनट में आपको एक सौ बीस सवाल करने हैं, तो कहीं ना कहीं कट ऑफ के ऊपर यह भी फैक्टर रहेगा। उसके बाद दो तीन चीजें और भी रहने वाली है, उसके बारे में भी बात करेंगे। देखो, कोई भी जो तैयारी करने वाला स्टूडेंट है वो यही चाहेगा कि रीजनिंग में वो तीस आउट ऑफ पच्चीस प्लस का स्कोर करे, ठीक है, कम से कम भाई मैं पच्चीस प्लस तो सही करके आऊं रीजनिंग में, हर कोई सोचेगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी में भी वो चाहेगा कि वो पच्चीस तक सही करके आए, और इंग्लिश में वो कम से कम चाहेगा कि वो ज़्यादा नहीं तो बीस तो सही करके आए, और जनरल अवेयरनेस में भी वो यही सोचेगा कि वो बीस से बीस से ज़्यादा करके आए, कम से कम बीस तो करके आए, ठीक है। ये मतलब एवरेज हर किसी के दिमाग में जो है स्कोर रहता है सब्जेक्ट्स को लेकर। तो टोटल यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर नब्बे मार्क्स बन जाते हैं। कितने मार्क्स बनते हैं? नब्बे मार्क्स। और पिछली बार जो कट ऑफ का एवरेज निकला वो कितना निकला? पिचासी। अब मैं आपको इसके बारे में आगे बताऊं तो ये तो आप विचार करके जाते हो कि मैं इतने इतने सवाल करके आऊं, ठीक है। इसके बाद आगे जब परीक्षा में बैठते हैं उस समय माइंडसेट कैसा होता है, पेपर कैसा होता है, क्वेश्चंस कैसे निकलते हैं, उस पर भी बहुत सारी चीजें डिपेंड करती है। लेकिन आप ये जरूर कोशिश करोगे कि आप एक सौ बीस में से नब्बे पिचानवे सवाल करके आओ, नब्बे या पिचानवे सवाल का आप टारगेट लेकर चलो। तो यहां पर देखो, मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में प्लस करके बताता हूं। अगर आप ये सोचते हो कि मैं एक सौ बीस में से परीक्षा में पिचानवे या सौ तक सवाल लेके जाऊं, तो आप ठीक सोच रहे हो, आप नीचा नहीं सोच रहे हो, ठीक है। अगर पिचानवे से सौ तक का आप सोच के जाते हो कि मैं कम से कम इतने सवाल करूं क्योंकि मुझे जो है नब्बे मिनट का समय मिलेगा, तो मैं लगभग सौ सवाल तक तो कर पाऊंगा, उससे ज्यादा समय ही नहीं है। अगर आप अच्छे से ईमानदारी से अच्छी तैयारी के साथ में पेपर देने जाओगे तो आपको पेपर सोल्व करने में भी समय लगेगा, ठीक है। तो नब्बे से पिचानवे पिचानवे से सौ आप सवाल करके आओगे। अब यहाँ पर एक दिक्कत ये हो जाती है कि इस परीक्षा के अंदर जो है नेगेटिव मार्किंग दी गई है वन फोर्थ की। अब नेगेटिव मार्किंग के चलते क्या, अब आप नेगेटिव मार्किंग से भी बचने की कोशिश करोगे, आप जो है पिचानवे से सौ से ज्यादा तो करने का सोचोगे नहीं क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है, इसलिए आप बीस सवाल तो छोड़ोगे कि भाई नेगेटिव मार्किंग है, चाहे नेगेटिव मार्किंग का सोच के छोड़ के आओ चाहे फिर जो है समय का अभाव हो, लेकिन आप बीस सवाल जो है वो नहीं कर पाओगे पूरी तरह से। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग करके आए, हो सकता है कि बहुत सारों के पास सुपर पावर हो, बहुत सारे ज़्यादा इंटेलिजेंट हो तो करके आए, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको आते हो तो आप क्यों नहीं करके आओगे, करके आओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पर ऑल ओवर जो पेपर का एक्सपीरियंस होता है उसको लेकर बात कर रहा हूँ, मैं सभी को लेकर बात कर रहा हूँ, ठीक है, इसलिए थोड़ा समझना जरूरी है इस बात को। नेगेटिव मार्किंग का फैक्टर होने की वजह से जो है अगर कोई बच्चा सौ करेगा तो दो दो तीन सवाल जो है नेगेटिव मार्किंग में चले जाते हैं, किसी के भी चले जाते हैं, कितनी भी अच्छी तैयारी करके जाता है उसके भी चार पांच सवाल नेगेटिव मार्किंग में चले ही जाते हैं, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग पे नकेल कसना इतना आसान काम नहीं होता है। तो यहाँ पर अगर आप सौ करके आओगे पांच सवाल माइनस कर लो नेगेटिव मार्किंग वाले, पिचानवे करके आओगे पांच सवाल माइनस कर लो। लेकिन पिछली बार एवरेज अगर पिचासी परसेंट का पिचासी मार्क्स का निकला है एक सौ बीस आउट ऑफ, तो इस बार जो है आप ये मान के चलिए कि आपको जो एवरेज है वो अपना टारगेट नब्बे टू पिचानवे तो लेके चलना ही चलना है। अब चाहे आप किसी भी स्टेट से पेपर दे रहे हो, आपके सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी बहुत अच्छी बनी रहेगी। इससे कम की कोशिश नहीं करना, फिर जितनी कम की कोशिश करोगे उससे कम आपके मार्क्स आएंगे, तो फिर कहीं ना कहीं आप काफी नीचे चले जाओगे। तो आपको सोच के ये जाना है कि सौ तक आप सवाल करके आओ और नब्बे से पचानवे तक आपका स्कोर अगर बैठ जाए तो फिर आप इस वैकेंसी के अंदर सिलेक्शन की दौड़ में बिल्कुल शामिल रहोगे। तो मैंने आपको विथ तर्क पूरी बातें बता दी है। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो सेशन को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आगे अपडेट और क्लासेज आपको यहीं पर मिलती रहेगी। आप सभी प्यारे साथियों को thank you. जय हिंद, जय भारत।